हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आप लोगों को पता है कि अदानी ग्रुप कितना बड़ा है और उसकी बहुत सारी कंपनियां मार्केट में लिस्ट है, लेकिन दोस्तों एक और कंपनी आने वाली है, ठीक है, मार्केट में, उसका मतलब IPO आने जा रहा है, ठीक है। किस प्रकार से रहेगा IPO, अप्लाई करे या ना ना करें, कंपनी किस इंडस्ट्री से बिलोंग करती है, ये भी हमें देखने लायक रहे, ठीक है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं बोलूँगा, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए डायरेक्टली चलते हैं उसकी डिटेल्स के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चित्तौड़गढ़ के साइड के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है। जो IPO है वो है अदानी विलमार लिमिटेड IPO, ठीक है। ये कंपनी आपको पता है, ये जो अदानी ग्रुप है काफ़ी बड़ा ग्रुप है, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो ये कंपनी मार्केट में 99 से काम कर रही है, ठीक है। और ये अदानी विलमार करके जो कंपनी है वो एफएमसीजी में काम करती है, ठीक है। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा जो कंपनी फॉर्चून ऑयल बनाती है, ठीक है, जिस जो काफ़ी अच्छा ब्रांड है मार्केट में, और जितने भी किचन की कमोडिटीज़ है दोस्तों ये कंपनी पूरी बनाती है, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखें तो कंपनी का जो, जो दोस्तों ईडबिल ऑयल है, ठीक है, ईडबिल ऑयल ये कंपनी का काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके साथ कंपनी में अगर आप देखेंगे तो पैकेजिंग और फूड और एफएमसीजी ये पूरी तरीके से कंपनी क्या करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है, ठीक है। साथ में अगर आप देखेंगे तो कंपनी के दोस्तों लगभग बाईस प्लांट है, ठीक है, और बाईस प्लांट में दोस्तों लगभग दस, ये दस राज्य में बाईस प्लांट है, ठीक है, जिसमें से दस क्रूशिंग है, ठीक है, और उन्नीस की अगर मैं बात करता हूँ तो उन्नीस रिफाइनरीज अलग है, ठीक है। और जो अगर आप देखें तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, the company, the company refinery in Mundra in is one of the largest single location refinery in India with capacity. Capacity अगर आप देखेंगे दोस्तों इन रिफाइनरों की तो पाँच हज़ार मैट्रिक टन पर डे, मतलब दोस्तों इतना ये रिफाइनरी डेली बेसिस पे क्या होता है, उत्पादन होता है। किसके तरफ से, अदानी विलमार के तरफ से, ठीक है। कंपनी के लगभग दोस्तों बाईस प्लांट यहाँ पर मार्केट में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। और उसके साथ ही अगर नीचे वाला हम स्टेप देखें तो जैसे कैसे कंपनी के जो स्ट्रेंथ, तो कंपनी के पास दोस्तों एक अच्छा स्ट्रॉन्ग कस्टमर बेस भी हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और कंपनी के पास दोस्तों किचन के पूरे जो सामान जो डेली रीटिंग में यूज़ होते हैं वो भी आती है, ठीक है। कंपनी के पास दोस्तों एक अच्छी खासी लीडरशिप है, ठीक है, एक ब्रांडेड ऑयल है, आप देख सकते हो। कंपनी के पास पैकेजिंग फूड बिजनेस भी है, ठीक है, जिसका मार्केट में काफ़ी अच्छी तरीके से क्या होता है, एक वैल्यू बनता है, ठीक है। उसके साथ अगर आप देखें तो कंपनी की दोस्तों जो ग्लोबल सप्लायर है वो भी कंपनी के बहुत अच्छे हैं, ठीक है। कंपनी के पास दोस्तों professional management and experience board भी है, जो दोस्तों हर एक कॉमन सेंस वाली बात रहती है। साथ में कंपनी का जो प्रमोटर्स अदानी इंटरप्राइजेशन है, अदानी कमोडिटीज लिमिटेड है, मतलब एलपीपी, जो हम बोल सकते हैं कि अदानी ग्रुप कितनी बड़ी है तो आप लोगों को पता ही है, ठीक है। और उसके साथ ही अगर कंपनी की फंडामेंटल जो अभी कंपनी के लिए मेन पोर्शन हो जाता है, अब आपको पता है कि कंपनी एफएमसीजी सेक्टर में काम करी है, मतलब एक अच्छी इंडस्ट्री में काम करी है। अगर ये कंपनी मार्केट में आ रही है, ठीक है, तो हो सकता है कि दोस्तों अगर इसने काफ़ी अच्छी तरीके से प्रदर्शन किया तो काफ़ी जल्दी ये F M C D की, एफ एम सी जी सेक्टर की लीडर भी बन सकती है, क्योंकि एफ एम सी जी सेक्टर दोस्तों मार्केट में काफ़ी अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस देता है, ये आप लोगों को पता है, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो देखिए मार्च 2020 का अगर हम परफॉर्मेंस देखें रुपीस इन मिलियंस में, ठीक है, तो यहाँ पर असेट है, रेवेन्यू है और प्रॉफिट जो जेब में गया हुआ है, ठीक है। तो मार्च 20 में अगर असेट की मैं बात करता हूँ तो 117 का असेट है, ठीक है, 117 का असेट है, ठीक है, और वही असेट मार्च 21 में कितना हो गया, 133 का। हम ये पोर्शन को अभी बंद कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर दोस्तों एक साल का मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस का परफॉर्मेंस है, ठीक है, मार्च टू मार्च। तो जो असेट है ना वो सालाना तौर पे इंक्रीज हुआ है। टोटल रेवेन्यू अगर देखें तो दो सौ संतानवे का, ठीक है, दो सौ संतानवे का रेवेन्यू कितना आ गया, 371 का, तो रेवेन्यू में भी बहुत शानदार बढ़ोतरी है। अब अगर प्रॉफिट की मैं बात करता हूँ तो 460 का प्रॉफिट दोस्तों 727 पे आ चुका है। तो आप देख सकते हो कि कंपनी का असेट क्वालिटी भी इंप्रूवमेंट कर रहा है, रेवेन्यू भी इंप्रूव कर रहा है, ठीक है, और कंपनी का नेट प्रॉफिट भी। चलो ठीक है, कंपनी का यहाँ पर वैल्यूएशन बहुत अच्छा दिख रहा है। अब मार्केट इसका वेलकम कैसा करेगा ये तो देखने वाली बात है। एंकर इन्वेस्टर इसमें किस प्रकार से इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है, वो देखने वाली बात है। अब एंकर इन्वेस्टर का एक महीने बाद लॉकिंग पीरियड खत्म होता है, ठीक है। एंकर इन्वेस्टर के सामने कुछ ऐसी शर्तें रखी जाती है कि अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया तो आपको एक महीने तक उसको निकालने का मतलब वो नहीं रहती, मतलब उनको अनुमति नहीं रहती कि आपका जब लॉकिंग पीरियड रहता है एक महीने का, एक महीना हो जाएगा तभी आप क्या निकालोगे, अपना इन्वेस्टमेंट वहाँ से निकालोगे। तो कंपनी उनको पसंद है या नहीं, एंकर इन्वेस्टमेंट कितना आ रहा है, ठीक है, वो क्या लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कराए उन्होंने एंकर इन्वेस्टर ने, या एक महीने में भी वो प्रॉफिट बुक करके निकल जाते हैं या लॉस बुक करके निकल जाते हैं, क्योंकि कंपनी मार्केट जिस प्रकार से वेलकम करेगा वो देखने वाली बात हमें होने वाली, ठीक है। साथ में अगर आप देखें तो कंपनी की जो दोस्तों कैपेसिटी एक्सटेंड वाली जो ये मतलब एक्सपेंस, मतलब बिजनेस को एक्सपेंस करने के लिए कंपनी क्या करती है, मार्केट में IPO लाती है, ठीक है, या कंपनी के ऊपर थोड़ा बहुत कर्जा रहता है तो उसको रीपेमेंट करने के लिए भी कंपनी मार्केट में IPO आता है, ठीक है, और ज़्यादातर फोकस तो कंपनी अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए ही लाती है, ठीक है। और उसके साथ अदानी विलमार्क का अगर हम IPO की बात करते हैं तो आप देख सकते हो सत्ताईस जनवरी के ओपन हो रहा है, ठीक है, इकतीस जनवरी को क्लोज हो रहा है। सबसे बड़ी बात बुक बिल्डिंग इशू टाइप है, मतलब एनएससी बीएसई दोनों पे आपको ये लिस्टेड होते देखने को मिलेगा। फेस वैल्यू मात्र एक रुपये पर शेयर के हिसाब से आ रही है, ठीक है। उसका प्राइस बैंड अगर आप देखेंगे दो रुपये से लेके दो सौ बीस रुपये के आसपास हमें ओ सॉरी दो सौ तीस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है, लगभग बारह रुपये का अंतराल है, ठीक है। मार्केट लॉट की अगर मैं बात करता हूँ तो पैंसठ शेयर का एक लॉट है, ठीक है। उसके साथ आप देख सकते हो N S C B S C दोनों पे यहाँ पर, ठीक है। इश्यू साइज़ अगर आप देखेंगे तो छत्तीस सौ करोड़ का ये IPO है, ठीक है। एम्प्लॉय डिस्काउंट अगर देखिए तो इक्कीस यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। क्यूआईपी शेयर ऑफर अगर देखें तो उसमें फिफ्टी परसेंट इशू है। रिटेल का कैटेगरी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो पैंतीस परसेंट है, ठीक है। और एच एन आई की अगर मैं बात करता हूँ तो वहाँ पर पंद्रह परसेंट का क्या देखने को मिल रहा है, इशू देखने को मिल रहा है। बाकी क्यू I P fifty percent और फिफ्टी परसेंट रिटेल का और एच एन आई का है। अब दोस्तों अगर आप देखें तो रिटेल कैटेगरी 35 परसेंट की है तो बहुत अच्छी देखने को मिल रही। IPO लगने के चांस थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं अदर IPO से, क्योंकि वहाँ पर अगर देखें तो रिटेल कैटेगरी 10 या 15 परसेंट की देखने को मिलती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर 35 परसेंट है तो कुछ ना कुछ हमारे लिए बहुत अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। और उसी के साथ साथ सबसे पहले हम अगर आप यहाँ पर देखें कि टाइम फ्रेम क्या देखने को मिल रहा है तो आप देख सकते हो, ठीक है, ये टाइम फ्रेम है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हो, आप सत्ताईस जनवरी से लेकर इकतीस जनवरी ये तीन दिन में आप पैसा लगा सकते हो, ठीक है। अलॉटमेंट डेट दोस्तों है कब, तीन फरवरी। तीन फरवरी को आपको पता चल जाएगा कि शेयर मिला या ना मिला, ठीक है। और अगर नहीं मिलता है तो चार फरवरी को आपका पैसा रिफंड हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों लगभग सात जनवरी को आपका पैसा, वो सॉरी सात फरवरी को जो पैसा है आपका, वो सॉरी सात फरवरी को जो आपका शेयर है वो डीमेट में आ जाएगा, मतलब जो IPO अगर आपको मिला है तो आपके उसमें शेयर अलॉट हो जाएंगे और आठ फरवरी को ये मार्केट में लिस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये लिस्टिंग गेन देगा या नहीं देगा, ये तो काफ़ी बड़ी एक समस्या हमें देखने को मिल रही है। और साथ में अगर आप देखेंगे तो एक लॉट पैंसठ शेयर का है जिसका वैल्यू रहने वाला है चौदह हज़ार नौ सौ पचास का। आप मैक्सिमम अगर तेरह लॉट डालते हैं तो आठ सौ पैंतालीस क्वान्टिटी आएगी जिसकी वैल्यू रहेगी एक लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ पचास, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से हम अनुमान लगा सकते हैं कि मार्केट मार्केट इसका कैसा वेलकम कर सकता है या हमें लिस्टिंग गेन दे सकता है या नहीं, ठीक है। और जो इन्वेस्टर लिस्टिंग गेन के लिए ही IPO में इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है, वो यहाँ पर देख के समझ जाएंगे कि क्या हमारा हाल होने वाला है अगर हम इसमें अप्लाई करते हैं तो। तो देखिए अभी लाइव पेमेंट की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है। यहाँ पर हम देखिए पूरी चीज़ तो जान के आ गए, लेकिन खाली हम जीएमपी मतलब ग्रे मार्केट प्रीमियम हम जानने वाले हैं, ठीक है। ये आज का ही अपडेट है, तो नीचे देख लेते हैं हम। तो नीचे आज यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों जो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर जो ADANI ADANI विलमार का जो दोस्तों जीएमपी है मतलब ग्रे मार्केट प्रीमियम है, वो लगभग पिचहत्तर रुपये के आसपास अभी चल रहा है। ये आज की बात हो रही है, ठीक है। और ये आठ फरवरी को लिस्ट होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए आज को अगर मैं मिला लेता हूँ तो आज लगभग इक्कीस तारीख हुई है, ठीक है, और 8 फरवरी को ये लिस्ट होगा। तो काफ़ी लंबा समय दोस्तों ये IPO ले रहा है। आप अगर इसको कैलकुलेशन करके देखोगे ना तो काफ़ी लंबा समय ये IPO ले रहा है, ठीक है। तो ये जो पचहत्तर रुपये है ना, ये ऊपर नीचे भी होता है, ठीक है। तो इसको देख के आप, हाँ, एक हम एक्यूरेसी मान सकते हैं कि कंपनी की मार्केट में क्या वैल्यू है, क्योंकि दोस्तों ग्रे मार्केट प्रीमियम पहले इसका वेलकम करता है। तो वो किस प्रकार से वेलकम करा है, जैसे आपने देखा होगा कि यूएस मार्केट का मोमेंटम हम चेक करके हम अनुमान लगा सकते हैं, हम एक्यूरेसी मेंटेन कर सकते हैं कि कल की डेट में हमारा मार्केट कैसा प्रदर्शन करेगा। तो वैसे ही दोस्तों हमारा मार्केट और ग्रे मार्केट है। ग्रे मार्केट में इस IPO की कैसा वेलकम हुआ आज हमने ये देख लिया, ठीक है। उसके साथ ही चार दिन बाद शायद हो सकता है कि ये नब्बे रुपये के करीब भी चला जाए या पचास रुपये के करीब भी आ जाए, क्योंकि ये फ्लक्चुएशन होता रहता है, ये एक जगह स्थिर नहीं रहता है, ठीक है। तो इसको आज का ही मानिएगा, कल और कुछ अपडेट होगा तो वहाँ पर और कुछ देखिएगा। IPO जिस दिन आप अप्लाई करने जाओगे, आप मान लीजिए अगर अट्ठाईस तारीख को भी अप्लाई करने जा रहे हो, ठीक है, तो और देख लीजिएगा। आप उनतीस को अप्लाई करने जा रहे हो तो और कुछ वहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है। तो पूरी तरीके से छानबीन करिएगा, देन उसके बाद ही जाके इसमें इन्वेस्टमेंट करिएगा। तो दोस्तों अगर हम इसको कंपेयर करें तो लगभग 30 से 35 परसेंट ये प्रीमियम अभी ऊपर चल रहा है, ठीक है। और उसके साथ ही अगर देखें तो ये जो अदानी विलमार का जो IPO है ये काफ़ी पुराने समय से ही कंपनी का लाने का विचार था, लेकिन जब इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन आई थी, ठीक है, तो सेबी ने इसको रोक दिया गया था और अब इसको मतलब अनुमति मिल चुकी है, तो आप बोल सकते हो कि जो इन्वेस्टिगेशन है वो शायद ख़त्म हो चुकी होगी, ठीक है। तो हाँ, अदानी ग्रुप के लिए एक तो ये भी बात अच्छी है और अदानी ग्रुप के शेयर होल्डर के लिए भी काफ़ी अच्छी बात है। और नई कंपनी मार्केट में आने जा रही है तो डेफिनेटली फोकस लगा के बैठिएगा, काफ़ी अच्छा IPO मार्केट में आते देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये था दोस्तों अदानी विलमार के ऊपर हमारा अपडेट, ठीक है। अब इन्वेस्टमेंट करना नहीं करना ये आप लोगों के ऊपर है, ठीक है। ग्रे मार्केट प्रीमियम दिखा दिया, कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन दिखा दी, अब कंडीशन आपकी है कि आप कितने लॉट के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट करते हो, ठीक है। तो ये था वीडियो दोस्तों, जो आप लोगों को पसंद आया होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।